साथियों आप सभीकेस प्रेटफाम पर स्वागत हैं यहाँ पर हम लोग घटनाचीर पब्लिकेशन के द्वारा जो चित्रात्मक प्रसुती जीयस दृष्टी नामक स्रीज निकाली गई है तो उसका हम लोग भारती राज ब्यवस्था वाला जो स्रीज है उसको यहाँ पर हम प्रकिरिया संविधान के श्रोथ इन से संब्धित जो भी माहत्पूर्ण तत्य उनके बारे में यहाँ पर बात करेंगे और यह पूरी जो चीजे यह आपके प्रतेक परिच्छा के लिए काफी माहत्पूर्ण हैं तो चलिए प्रारम करते हैं सबसे पहले बात करते हैं जो अधिनियम बनाये गए, उन अधिनियमों के जो प्रमुक प्रवधान हैं, उन प्रवधानों को देखते हैं, सबसे पहले बात आती है, Regulating Act 1773 की, इसमें ये बिटिस संसद्वारा इसको पारित किया गया, इसका उद्देश क्या था? इसका उद्देश जो है, कमपनी के कारियों को भारत था, इंग्लेंड, दोनों स्थानों पर नियंतिरत करना तसा ब्याप्त दोशों को दूर करना इसका प्रमुक उद्देश था, ठीक है? ये इसका प्रमुक उद्देश था, इसमें जो प्रमुक प्रवधान किये गए, उन इसके अत्रिक्ति देखिए मद्रास प्रेसिडेंसी बंबई प्रेसिडेंसी और बंगाल ये इन दोनों प्रेसिडेंसी को मद्रास प्रेसिडेंसी और बंबई प्रेसिडेंसी को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया और बंगाल के गवर्नर को बंगाल अंगरी छे होता है तथा गवर्नर जनर्र के परामर्स के लिए चार सदेश्चों की कारकारणी समित की ब्यवस्था की गई और इसी एक्ट के माध्यम से जो है सब्धम सर्बोच न्याले की इस्थापना की गई 1774 में कब 1774 में और इसमें इसके तहथ एक मुखिने अधिस और तीन अन्या अधिस बनते हैं उसमें चैंबर्स लिमेश्टर यूम हाइड ये नाम कई वर प्रिच्छा में पूछा गया है इसलिए महात्रपूर्ण है अब इसके बाद जो है पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के पहले एक और अधिनियम आता है संसोधन अधिनियम 1781 जिसे एक्ट आप सेट इसको लाया गया था इसके बाद आता है पिट्स इंडिया एक्ट 1784 इसके परोधानों की दिबात करें तो देखिए इसमें कमपनी के मामलों में सरकारी नियंतरन में व्रिधी की गई और नियंतरन बोर्ड नियंतरन बोर्ड जिसे बोर्ड आप कंट्रोल कहते हैं इसका किया गया और कंपनी के ब्यापारी क्यों राइतिक कारें को एक दूसरे से अलग किया गया इसके अत्रिक्त भारत सरकार को दाशों की नहीं नहीं बस इतना ही यहां पर ठीक है कंपनी के ब्यापारी क्यों राइतिक कारें को एक दूसरे से अलग किया गया अब आगे चलते ह हैं इसके बाद जो आता है 1786 का अधिनियम आता है, इसमें क्या होता है गवर्णर जनरर को विशेस पर्सिती में अपने परसत के नेड़े को रद करने था अपने नेड़ेों को लाओ करने का अधिकार प्रदान किया जाता है और साथी इस समय जो governor general था Lord कार्नमालिस तो कार्नमालिस governor general था मुख सेनापती दोनों की सक्तियां लेना चाथा था इस अधिनियम के माध्यम से ये दोनों सक्तियां उसको दे दी गई अब इसके बाद जो है, चार्टर एक्ट 1813 के पहले एक एक्ट और आता है 1793 का चार्टर एक्ट आता है, इसके मादधम से कंपनी के अधिकारों को 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया थीक है, 20 वर्ष के लिए जो है, वो बढ़ा दिया गया और Board of Control के अधिकारियों का बेतन भारती कोस से मिलने लगा ये परोधान किया गया और जो सक्तियां कारमालिस को जो गवर्नर जनरल तो हम मुक्सिनापति की सक्तियां दी गई थी वो अन्य जो आगे गवर्नर जनरल आते हैं उनको भी प्रदान कर दी गई अब बात करते हैं Charter Act 1813 के बारे में तो देखिए कंपनी का ब्यापारिक एक अधिकार जो है समाप किया गया चाय और चीनी के साथ जो ब्यापार था उसको छोड़ करके अन्य ब्यापार पर उसका एक अधिकार था उसे समाप किया गया तो था कंपनी को अगले 20 वर्सों के लिए भारती प्रदेशों तहा राजुश्पन नियंत्रण का अधिकार दे दिया गया मतलब इसके अधिकारों को 20 वर्स के लिए और बढ़ा दिया गया पहली बार या प्रतम बार सिच्छा पर खर्च करने का प्रवधान किया गया प्रतिवर्स एक लाख रुपए इसके अत्रिक इसका एक प्रवधान और था वो था इसाई मिसेनर्यों को भारत में प्रवेश करने की छूट मिल गई आगे चलते हैं अगला है चार्टर एक 1833 इसके तहट कमपनी के सभी वाणजिक एक अधिकार यहां पर एक अधिकार होना चाहिए वाणजिक एक अधिकार समाप्त कर दिये गया पूर्टिया समाप्त कर दिये जो चाय और चीन के साथ ब्यापार वाला प्रवधान 813 में था उसको भी यहां पर समाप्त कर दिया गया तक कमपनी के अधिकार को 20 वर्ष के लिए पुना बढ़ा दिया गया कमपनी को केवल राजितिक कार करने का परवधान किया गया और बंगाल का जो गवर्णर जनल था अब वो समूचे भारत का गवर्णर जनल कहा जाने लगा इसके अत्रिक्त कानून बनाने के लिए तो कानून बनाने के लिए गवर्णर जनल की परिशद में एक विधी बनाने के लिए एक अत्रिक्त विधी सदश से समलित किया गया जो परिशद की बैटकों में भाग लेने का अधिकार था इसके पास परण तो मत देने का अधिकार उसके पास नहीं था लाड मैकाले जो था वो पर्थम बिदी सदश था इसके अत्रिक्त इसके अत्रिक बॉम्बे और मद्रास प्रेसिजेंसी से कानून बनाने का अधिकार जो है वो छीन लिया गया इसके अलावा कुछ अन्य प्रवधान भी थे जैसे विद्य आयोक की नुक्ति की गई इसी आइट के माध्यम से और धारा 87 जिसके द्वारा जाती वर्ग के आधार पर सरकारी चैन में भेदभाव समाप्त कर दिया गया वो उसका भी परोधान चार्टार एट 823 के तहद किया गया और चार्टार एट 823 के तहद ही यहाभी बेवस्था की गए कि भारत सरकार को दाशों की अवस्था सुधार ने युम अंधता दास्ता समाप्त करने की आग्या देगे मतलब इसी एक्ट के माद्यम से जो दास्त प्रथा का अंध था वो किया गया और दास्त प्रथा का अंध किस ने किया था लाड एलन बरो जो की 1842 से 1844 तक गवर्नर रहता है ठीक है तो दास्त प्रथा का अंध किस ने किया लाड एलन बरो ने किया था आगे चलते हैं अब Charter Act 1853 की बात करते हैं 1853 की बात करते हैं तो देखिए नियंत्रन बोर्ड और उसके अन्य पता धिकारियों का बेतन सरकार द्वारा निशित किया जाने लगा यह परोधान किया कि इसको सरकार निशित करेगी और धन कहां से आएगा यह इसके लिए जो धन जाकर 18 कर दी गई और इस 18 में 6 सदेश्री क्राउन द्वारा मनोनीत किये जाते थे इसके अत्रिक्त नुक्तियां जो होती थी अब एक प्रतियोगी परिछ्छा द्वारा कराई जाने लगी जिससे की पारदर्स्ता बढ़े और विधी सदेश्री को जो जिसका परवधान ज खवर्यजुन की कारकारणी का पूर्ण सदेश्र बना दिया गया 18132 पूर्ण सदेश्र नहीं बनाए गया था अब यहां पे पूर्ण सदेश्र सब्रत्य प्रथम एक विधान प्रसत के गठण की विवस्ता जो है वह चार्थाराइक 693 के माध्यर्यम से की गई अब बात क राज सच्यू भारत राज सच्यू इसके लिए क्या किया गया भारत राज सच्यू की ब्योस्ता की गई इसकी सहायता के लिए 15 सदेशिये 15 सदेशिये भारतिये परिसद का गठन किया गया अब भारत राज सच्यू के पहले जो बोर्ड आफ डारेक्टरेट और बोर्ड आफ क रंटोल का जो प्रवधान था उसको यहां पर समाप्त किया गया और भात राज सचू का प्रवधान किया गया जिसके सहायता के लिए 15 सदिश्ये भारतिये परिशत का घठन किया गया इसके दिक भारत के गवर्नर जनरल को नया नाम दिया गया वाइसराय अब भारत के गवर् अब बात करते हैं, अब बिटिस्थ ताज के saasana धीन अधिन, अभी तक जो हमने बात की, यह company के saasana धीन अधिन अधिन थे, अब चुकी company जो है, उस पर अधिकार किसका हो गया? इसका नाम भी आप देखेंगे, वो बदल जाता है, जैसे भारतिय परिसद अधिनियम 1861, इसके दहती आगएगा, वायसराय को आपात काल में अध्या देश जारी करने की सक्ति दी गई, मतलब संकट कालीन अवस्था में अध्या देश जारी करने की सक्ति दी गई, अध्या देश लागू रहने की अधिकता मौधी कितनी रही, 6 मा, मतलब इसका अध्या देश की जो सक्ति होगी, वो 6 मा तक लागू रहेगी, वायसराय की परिसद को कानून बनाने की सक्ति परदा किया गया इसके तार नियुन्तम 6 यूम अधिक्तम 12 अत्रिक सेजिश्यों को समलित किया गया जब भी बैठक होती ही तब बंबाई था मद्रास प्रांतों को पुनह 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 दे दिया गया अपने लिए कानून बनाने का जो अधिकार था और संसुदन करने का ये इनको पुना से दे दियागया आगे चलते हैं अब बात करते हैं भारतिे परिसत अधिण Um 82 की इसके ठाथ किया गया इसके ताथ बिधान्परिसत के सेजश्यों को budget पर अपने बिचार करने का अधिकार दिया गया तथा यहां परुण कर्ण कर सकते और प्रस्चन पूछने का अधिकार कहली के मामलों में सार्वजनिक की मामलों मिधान मदल सेज्च्छों को 6 दिन a की पूर्व सूचना देकर प्रश्ण पूछने का अधिकार दिया गया सार्वनिक हिद की मामलों में तदा इस भारतिय परिशत अधिनियम 1909 की जिसको मारले मिंटो सुधार 1909 के नाम से भी जानते हैं मारले जो है इसमें भासचु रहते हैं और मिंटो जो है वो आपके वाईसराय रहते हैं इसके माद्यम से भारत में परतनियुत के आधार पर बिधान परशद में निरवाचन प्रणाली लागू की गई और तीन प्रगार के निरवाचक मंडलों का प्रवधान किये गई इसी के माद्यम से सम्परदाइक प्रतनियुत की विवस्था की गई ठीक है केंद्री विधान मणलग सेस्चयों को बजट पर बिचार करने यों प्रस्ताव-प्रसुत करने का अधिकार तो दिया गया परनतु मदो देने का अधिकार यहाँ पर प्रश्ञ पूछने का विधिकार था परंतू मत देने का दिकार यहाँ पर नहीं दिया गया अब बात करते हैं भार्वर्जित अधिनियम उन्य सुनों के बारे में जो प्रशिद कथम रहे हैं महतपुन्लों की जैसे कि गांधी जी ने इस एक्टों कहा कि इस एक्ट ने हमारा सर्मनास कर दिया वहीं रैमजे मैकडोनॉल्ड का कहना था कि ये सुधार प्रजात अंतरवाद और नौकर साही के मद्द एक अधूरा और अल्पकालिन समझ होता है अब बात करते हैं भारष सरकार अधिनियंग भारष सरकार अधिनियंग उन्निस सो अन्निस की जिसको मांटग्यु चैंसफोर्ट सुलार के नाम से भी जानते हैं मंत कियो उसमें भारशचिय रहते हैं और चेंइपंड सफर्ट वाइस रहते है प्रका रहते हैं यह इसके मादे हम से जो है प्र प्रांतों में द्वएद सशंका प्रानर्म होताँ लोग यह केंद्मिर स से पर पहली बार द्वी सादधनातम VO भी शद्धनात्मग विधान मंडल की इस्थापना की गई और प्रांतों में द्वैद प्रसासन का प्रारंब होता है। और ये ध्यान रखेगा पूछा जाता है कि द्याद प्रसासन का जन्मदाता किसे माना जाता है तो ध्यान रखेगा द्याद प्रसासन का जन्मदाता लायोनिल कर्टिस को माना जाता है इसके अत्रिक्त प्रांतों में प्रतची चुनाव पणाली अपनाई गई जिसमें संपर्दाईक आधार पर आरच्छन की ब्यवस्था की गई पहली बार इसी अधिनियम के माध्यम से उत्तरदाई सासन उत्तरदाई सासन सब्दों का इसपश्च प्रयोग किया गया और यहाँ पर जो प्रांती विशे थे उसे दो भागों में आरच्छित और हस्तानतित विश्यों में विभाजित किया गया तथा इसके अत्रिक्त मत देने का जो अधिकार है वो संपत्ति संबंधी योगिता पर आधाईत थी तथा महिलाओं को भी मत दिकार का मत दिकार दिया गया साथ ही संपर्दाइक आधार पर निर्वाचन प्रणाले को जो कि 1909 में मुस्लिमों के लिए था उस निर्वाचन प्रणाले को सिखों सिखों पर भी लागू किया गया और इस अधिनियम का जो आधार था वो मांटगी चेंसपोर्ट की जो रिपोर्ट आती है 1917-18 में उसके अधार पर यह अधिनियम लाय गया था अब चलते हैं भारत सरकार अधिनियम 1935 के बारे में तो देखिए इसके तहत भारती लोग सेवा इयो का गठिं किया गया अखिल भारती संकी स्थापना का परवधान किया गया जोकी धरातल पर उतर नहीं पाया था द्वैद सासन के तहट जो है इसको द्वैद सासन को प्रांतों में समाप्त किया गया और इसे केंदर में लाउ किया गया और प्रांतों को स्वायत्ता प्रदान की गई ठीक है और उत्तरदाई सासन स्वासन जो है प्रांतों को दिया गया और द्वैद सासन के इस्थान पर प उसको 1935 के अधिनियम में समाप्त किया गया इंडिया काउंसिल को और इसी अधिनियम के माध्यम से वर्मा को भारत से अलग करिया गया तथा केंदिरी रिजर्बैक की स्थापना की बेवस्था भी इसी अधिनियम के माध्यम से की गई और इसके साथ ही इसमें जो इस आधिनियम के माधिन से संप्रदाई एक तथा वर्गिय मद्दाता मंडलों का बिस्तार किया गया और इसका महत तो क्या है इसका महत इस संदर में कि भात के वर्तमान सम्मिधानिक धांचे का आधार इसे कई सारे प्रोधानों को भारती संप्रदान में लिया गया है तो केंद्री विधान मंडल को सक्तियों केंद्रों प्रांतों में कर दिया गया था इसके माध्यम से इस अधियंग के माध्यम से 1935 के फेडरल नेयालेलेग की स्थाफना अक्टूबर 1937 में की गई जब इसके साथी से साथी से गुलामी काधिकार दास्ता की अजяти पत्र भी कहा और राजτέ के नेट्यसेक्टत्य की रूप में इसे जो है भारत्य सम्विधान में स्वाविश्ट भी किया गिया है, इसके कई सारे प्रवधानों को, देखिए इसके अदिक किसमे भात के संबिधान में वर्स 1950 में इसको समलित किया गया है कांग्रेस के लखनो अधिवेशन 1936 में जो होता है इसमें भात सरकार अधिनियम 1935 को जो है अस्विक्रिट कर दिया गया था अब बात करते हैं भारत सुनता अधिनियम 1947 की तो देखिए अब विवाजित भारत बिटिस भारत का विवाजन कर भारत यों पाकिस्तान दो सुतनत अधिराज्यों की स्थापना की की और 15 अगस्ट 1947 को भारती रियास्तों पर बिटिस संप्रभूता की समाप्ती हो जाती है औ और दोनों अधिराज्यों की संविधान निर्मातिरी सभागों संविधान बनाने का अधिकार दिया जाता है दोनों अधिराज्यों को बिटिस राश्मंडल से अलग होने की सुनता प्रतान की जाती है तो भारत का राजस्ची उपद जो है वो समाप्त कर दिया गया इस 617 55 तक रहता है परनति इसमें 6kehr kun 1754 जनरल की रूप में मोईyer करता है q 4 84 तक बंगाल के गवर्णर जनरल की करता है पढ़ां सेनापति के सक्ति सब्तभर म्लांक किया कि इसने लाड कानमालिस ने लाड कानमालिस ईसकार कार्ज ये 1818-1793 तक था इसने प्राप्त किया भारत के प्रथम गवर्णर जर्रेर को थे लाड विलियम बेंटिंग थे जिसका कारिकार 828-35 तक रहता है और कानून निर्माण में भारती प्रतनिधियों को सामिल करने की सुरुवाद की गई भारती परिशत अधनियम 1861 के द्वारा वर्मा से भारत को अलग किया गया वर्स 1937 में तथा सर्पर्थम उत्तरदाइ सासन सब्द का परयोग किया गया भारती रीजर बैंक भारती ईरेजरवैंग की स्थापना की गई भाष सरकार अधिया में 1935 के द्वारा संबिधान सबहा की सरप्रथम मांग की गई सुराज़ पार्टी के द्वारा मै 1934 में सब्रतम भारत्य संव्मिधान सभा के गठन का विचार देने वाले विखत को थे? MNRI जिन्होंने वर्स 1934 में, बिचार दिया था भारतिय राष्ठी कांग्रेस ने पहली बार संव्मिधान सभा की मांग कब की वर्स 1934 में भारती संभिधान सभा चुनी गई अपर्तिश निरवाचन के द्वारां अब संभिधान सभा की बात करते हैं तो इसका घटन जो है काविनेट मिशन 1946 के द्वारा किया गया बहारती संभिधान के Mann सभाने किया था और इस संभिधान सभा में कुल 15 महिलाएं थी यहांने के कुल 15 महिलाएं और इसकी पर्थम बैठक होती है 9 दिसंबर 1946 को 9 दिसंबर 1946 को इसके इस्थाइद दर्शकों थे राजेंद प्रसाथ ते और इसके तहत कुल 11 अधिवेशन होते हैं और संभिधान अंगिक्रित कर दिया गया 26 नौंबर 1949 को जबकि पूर्णों से लागों कब होता 26 जनवरी 1950 को इसकी अंतिम बैठक जो होती है वो 24 जनवरी 1950 को होती है अगे चलते हैं अब कुछ जो प्रमुक समितिया रही है संभान द्रमात्री, समितिया उन्हें प्रमूक समितियों के अधीच के बारे में बात करें जिस司 कि प्रारूप समित के अधिचकों थे डॉक्ट लाणिया कि दो राजने प्रसाथ में के दिटा में तीन प्रोवक समितिया थी एक घंड़ा समित थी दूसरा प्रिक्रिया नियंड और नीयम समित आ hora करिये चन्चालन चंपिति कि यह कहीं कई कार संचालन समिति थी कहिं आला जाए गए किय्म मुंसी हो जाएगे उसके प्रांतिय संभिधान समित्य मूल अधिकार समित्य अलब संख्यक और राज जंजाती समित्य उपए वर्जिच छेत्रों से समझे जो समित्य इसके यह अध्यच थे कि अब थोड़ा सा बात करते हैं कि संभिधान सभा का चुनाओ पईडाम जो कुल च्रवए सितों पर फोटी ब्यटए जो दो सभार्य से थीं इनमें कांग्रिस दो दो सो आर्ट सीटे ने मुस्लिम यूंतिए चत्र सीटे और अन्य पार्टियों ने मिलकर के 15 सीटे जीती थी ती बंदब अलग-अलग जो अन्य पार्टियों सीटे मिलती हैं और पंदरा सीट श्चे सदस्य रहते हैं इसमें एन गोपाल स्वामी आयंगर अल्लादी किस्वामी आयर केयम मुंसी मुहम्मद सादुल्ला बीयल मित्र यों डॉक्टर डॉक्टर सरी डीपी खेतान यहां देकि बाद में एक जन की मृत्र होने और एक जन के स्वास्त कावणों से हटने के अन्य बातों को देखें तो सम्विधान सभा के प्रदम बैठक की अधिस्ता किस ने की थी डॉक्टर सचिदानन सिनहा ने की थी ठीक है 9 दिसंबर 1946 को इसके अत्रिक्त जवालाल नहरू ने उद्देश प्रस्ताव पेस किया 13 दिसंबर 1946 को सम्विधान सभा के लिए चुनाओ कब होता है जुलाई अगस्ट 1946 को 1946 में अंतिरम सर्गार गठन 2 सितंबर 1946 को होता है कब होता है 2 सितंबर 1946 को देखिए भारती सम्विधान जो लागू होता है 26 जनुरी 1950 को अंगी यह कहा जाए कि भारती सम्विधान अंगी करित कब किया गया तो कैपनेट मिशन के जो सजस्ट थे वो पैंथिक लारेंस इचेफ़र्ट इस्टेफोर्ट क्रिप्स और एबी एलेकजेंडर यह तीन सजस्ट थे इसमें सम्विधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत यह किसका करतान रहा यह ग्रेंविल आश्चिन ने कहा था वहीं प्रारू समित का गठन केप किया गया 29 अगस्ट 1947 को डॉक्टर बियार अंबेटकर की अधिश्ता में तदर्त जहंड़ा समित के अधिश्कों थे डॉक् गवर्ड क्लाइब था यह दो बार गवर्णर रहता है 1758-60 और 1765-60 तक अंतिम बंगाल का अंतिम गवर्णर कोन होगा वारें हेस्टिंग यह 1772-174 तक बंगाल गवर्णर रहता है फिर 1450 तक यह गवर्णर जनल के रूप में जाना जाना रखता है भारत का यह प्रथम बढ़े जाता है वह बंगाल के गवननर जनलय को कि इसी प्रकार से लाड विल्येंग बेंटी 1828-1834 तक बंगाल कवर्णर जन्र रहता और यह अंतिम बंगाल का गवर्णर जनिठा रहता है अठारारos 34 में गार्थम गवर्णर जनल के रूप में कारी करता है और लाड कैनिंग जो है यह 1856 से 1858 तक भारत के अंतिम गवर्नर जनरल की रूप में कारी करता है और 1858 से 1882 तक भारत के प्रतम वाइसराय की रूप में कारी करता है तथा लाड माउंट पेतन की बात करें तो अगस्त 1927 से जून1949 तक यह सथांत भात के प्रतम गवर्नर जनरल थे और सीराजगोपالाचारी जो ते वो जून1949 से जनवरी 1950 तक सुतन्द भाद के पत्थम तथा अंतिम भारती गवर्नर जनरल सी राजगुपालाचारी थे अनितत्यों को बात करें तो संभिधान सभागे महात्मुर्ट से देखें पहली बैठक 9 दिसंबर सभाद 9 दिसंबर की सी अदिश्ता करते हैं। 1090 Cq 29 रुपए लगभग 64 करोन रुपए लगते हैं कुल तीन वाचन होते हैं संभिधान अपनाया गया 26 नौबर 1949 को जिबकि लागू कब होता है पूर्ण रूप से 26 नौबर 1950 को लागू होता है पूर्ण रूप से अंत्रिम सरकार जो कि 26 को गठीत हुई थी इसमें जो परूख मंत्री थे उनकी बात करते हैं तो देखिए जेयल नेरु जोहाला नेरु विदेश राश्मंदल सम्मेंदी मामलोग के मंत्री थे बल्लब भाई पटेल सूचनार प्रसाण यों ग्री मंत्राले के सीराज गुपालचारी सिच्छा मंत्र मंत्रा ये ल्याकत अली के पास बित मंत्रा ये जोगनात मंडल के पास विदि था अब्दुल अब्दुर्रब रवनिस्तर ये नहीं बलकी ले दिरें gitraag anda और परिवहन मंत्राले वो आउना आसफ हली के पास था, डॉक्टर राजिन प्रसाथ खादियूम कर्सी मंत्री, डॉक्टर C.H. भावा इनके पास कारिक खनडियूम सक्ति मंत्राले था, बल्देव सिंह के पास रच्छा मंत्राले और आई-ाई-चुदरिगर के पास वानेज मंत्राले था अब सम्मिधान जी स्योंत्राज अमेरिका से क्या लिया के लिया है उध्देशका औरश्ðक्ति doubt नेप्ल के सुझता मूल अधिकार उप राश्पति प्द्युम्राश्पती पर महाव्योग ये सारे परवध्हां जो हैं साईंट राज अमेरिका से लिए गए हैं। कनाड़ा से क्या लिए गया है स सक्त केंदर के साथ संघी motivate जो closest यूंईयार द्वारा राजिपालोंकी न्यूकती उचितम न्याले का परामर्सी न्याय नेड़ें, अवस्षिष्ट सक्तिया केंदर मिनीत, ये सारे परोधान जो हैं, वो कनाड़ा से लिए गए हैं, वहीं बिटेन से संसदी सासन परणाली, विदिका सासन, मंत्रि मंदली परणाली, एकल नागरिक्ता, दूसरा दिनिय परण हैं, वो आइलेंड से लिया गया, राजसभा में कुछ सज़ेश्यों का नामंकन, राश्पती दोरा बारस सज़ेश्यों के बारस सज़ेश्यों का नामंकन क्या जाता है, वो परोधान जो है आइलेंड से लिया गया, तथा दच्छन अफरिका से क्या लिया गया, राजसभ एस्तेलिया से जो है सैंग तो बैठक का प्रवधान उद्देश का या प्रस्ताउना की भाषा ब्यापार वानिज़ और समागम तता समवरती सूची का प्रवधान और यह जापां से लिए गए विदीद्वारा इस्थापित प्रक्रिया का प्रवधान है वो जापान से लिया गया कुछ अनफैक्टों की बात करें भारती राजतिक ब्यवस्ता में सरबोच को ने सम्विधान भारती सम्विधान में आपात उबंद लागु किया लिया गया है जर्मनी के वाइमर सम्विधान से वही राशपती के बिचरारत राजपाल दोरा